इस चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन और नन्हे दोस्तों, मैं मजीदुल्लाह मुअल्लिम रियाजी Techno Teachers की रियाजी की इस सीरीज़ में इस वीडियो में लाए हैं Natiq Adad aur un par amal। हाँ, नातिक आदाद यानी Rational Numbers। इस वीडियो में हम देखेंगे Rational Numbers या Natiq adad kya hote hai, कैसे होते हैं, इनकी खुसूसियत क्या है और साथ ही साथ इन पर रियाजियाती अमल यानी इनकी जमा, तफरीक, ज़रब और तक़सीम किस तरह की जाती है, इस चीज़ को भी हम इस चैप्टर में समझेंगे। नाज़रीन, इस वीडियो को हमने जमात हफ्तुम के तलबा की मुनासिबत से तैयार किया है, यानी तलबा इस वीडियो को देखकर अपनी दरसी किताब का सबक नंबर पाँच Natiq Adad aur un par amal समझ सकते हैं और आने वाली मशक़ों को हल कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने सफ़र की तरफ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले टू मिनट चैलेंज। हमारे टू मिनट चैलेंज में मैं दो मिनट में आपको यहाँ पर कुछ मालूमात दूंगा। उस मालूमात की बुनियाद पर आपके दरसी किताब का सफ़ा नंबर चौंतीस पर जो खाली टेबल है, यानी उस टेबल की खाली जगहों को आप पूर करेंगे और जवाबात को कमेंट बॉक्स में नीचे लिखकर भेजेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। मालूमात। नातिक आदाद को समझने से पहले हम जानते हैं कि तबई आदाद, तबई आदाद यानी पिछली जमातों में और निचली जमातों में हमने गिनती सीखी थी। गिनती यानी एक अनार, दो अनार, चार अनार, दस अनार, लामहदूद अनार, यानी किसी भी चीज़ को गिनने के लिए हम एक, दो, तीन और ऐसी आगे अलामतों का इस्तेमाल करते थे। तो ये जो अलामतों का, हिंसों का गिरोह बना, इसे तबई आदाद कहते हैं। और इस बात को हम इस दायरे की शक्ल की मदद से समझते हैं। तो तबई आदाद को हम इस दायरे में डाल देते हैं, ठीक है। अब एक ईद थी, ईद के दिन फरीद को पाँच रुपये ईदी मिली, आयशा को दस रुपये ईदी मिली और शोएब को कुछ भी नहीं मिला। तो यहाँ पर हम फरीद के दस रुपये इस तरह, आयशा के पाँच रुपये इस तरह लिख सकते हैं, लेकिन शोएब को चूँकि कुछ नहीं मिला तो इसको अलामत में किस तरह लिख सकते थे? जब यहाँ कुछ नहीं बताना था तो इसके लिए भी एक अलामत की ज़रूरत पड़ी। यहाँ सिफ़र का इस्तेमाल शुरू हुआ और तबई आदाद के गिरोह में सिफ़र को शामिल किया गया, तो ये जो बड़ा गिरोह बना इसको हम बड़े दायरे से ज़ाहिर करते हैं। तो इस आदाद के गिरोह को मुकम्मल आदाद कहते हैं। अब मुकम्मल आदाद के बाद कुछ ऐसी मकदारें थी जिनको ज़ाहिर करने के लिए, जिनको नापने के लिए, गिनने के लिए अलामतों की ज़रूरत पड़ी। मिसाल के तौर पर कश्मीर में दर्ज हरारत बहुत ज़्यादा कम होता था। हमारे इलाक़ों में जो दर्ज हरारत होता उसका बहुत कम, तो तपिश पैमा में ज़ीरो से आगे तक दर्ज हरारत बता देते, पैंतीस दर्जे, सैंतीस दर्जे। अब ये दर्ज हरारत जब कम होता, कश्मीर जैसे इलाक़ों में ये दर्ज हरारत बहुत ज़्यादा कम होता, तो इस कम को कैसे ज़ाहिर करते? यानी इतना कम कि ज़ीरो से भी ज़्यादा कम। तो अब कम ज़ाहिर करने के लिए मनफी एक, मनफी दो, मनफी तीन यानी उससे कम, मनफी चार यानी उससे भी कम, ऐसी मनफी लगाकर अलामतों का इस्तेमाल करने लगे, जिसको कि हम जानते हैं अददी ख़त पर किस तरह ज़ाहिर करते हैं। अददी ख़त पर दाएँ जानिब मुस्बत आदाद, बीच में सिफ़र और उसके बाएँ जानिब मनफी आदाद, ये अददी ख़त या सही आदाद का गिरोह था। इसको हम इस दायरे में डाल देते हैं, ठीक है। तो अब सही आदाद के बाद हम जानते हैं कि ऐसे आदाद जो सिफ़र और मुस्बत एक के बीच के हैं, यानी क्या ऐसे कोई आदाद हो सकते हैं? यानी मैं आधा, पाव और पुन की बात कर रहा हूँ। यानी हम देख चुके हैं निचली जमातों में मिसाल कि एक तरबूज है और एक को तो हम एक हिंसी अलामत का इस्तेमाल करके लिख देते हैं, लेकिन अगर इस तरबूज के दो टुकड़े करें तो ये जो आधा है इस आधे को कौन सी अलामत से ज़ाहिर करेंगे? तो इसके लिए एक बटे दो यानी एक तरबूज के दो हिस्से करें, उसमें से एक हिस्सा जो था उसको ज़ाहिर करने के लिए यानी आधा, तो आधे को इस तरह कसर की सूरत में लिखा जाने लगा। तो सही आदाद, मुकम्मल आदाद, तबई आदाद, ऐसा एक गिरोह की ज़रूरत थी जिसमें ये तीनों आदाद ज़ाहिर किए जा सकते हैं। तो मैं बात कर रहा हूँ नातिक़ अदाद की। कि नातिक़ अदाद यानी उमूमी तौर पर फ़र्ज़ कीजिए स्मॉल एम एक सही अदद है और दूसरा सही अदद स्मॉल एन है, तो एम बटे एन ये नातिक़ अदाद होगा। शर्त ये है कि एन की कीमत ज़ीरो ना हो, और एन की कीमत ज़ीरो इसलिए ना हो कि ज़ीरो से किसी को, किसी भी अदद को तक़सीम नहीं किया जा सकता। मिसाल के तौर पर तीन बटे ज़ीरो अगर हम लिखेंगे तो ज़ीरो को कौन से अदद से ज़रब देंगे कि हासिल ज़रब तीन आ जाए, ऐसा कोई अदद नहीं है, यानी ख़ारिज क़िस्मत लामहदूद या इन्फिनाइट आ जाता। इसलिए नातिक़ अदद ये दरअसल मुख्तलिफ़ कसरों की, मिसाल के तौर पर पाँच बटे पंद्रह, सात बटे दो, मनफी तीन बटे दस, ऐसी कसरों का या ऐसे आदाद का मजमुआ है। शर्त है कि नसब नुमा में ज़ीरो ना हो।